हेलो दोस्तों, स्टडी Glows में आपका स्वागत है। तो पिछले लेक्चर में हमने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के भी national park कवर कर लिए हैं। आज से हम वेस्टर्न स्टेट्स के जो है national park को कवर करेंगे। तो कौन कौन से स्टेट्स हैं? rajasthan, Gujarat, गोवा, महाराष्ट्र और दादरा नगर हवेली और दमन एंड दीव को मर्ज कर दिया गया है और ये एक यूटी है। ठीक है, तो पहले हम rajasthan Gujarat के कवर करेंगे, उसके बाद गोवा महाराष्ट्र के कवर करेंगे और दादरा नगर हवेली जी और दमन एंड दीव जो यूटी है उनके भी national park को हम कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले हम rajasthan और Gujarat के अपने national park कवर करते हैं। सबसे पहले rajasthan के national park, सबसे पहला है मुकुंदरा हिल्स national park. देखिए मुकुंदरा हिल्स national park जो है ये rajasthan में है और एरिया जो है 759.99 किलोमीटर में ये फैला हुआ है। इसको 2004 में स्टैब्लिश किया गया था और इसमें तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, एक Darra wildlife sanctuary, national Chambal sanctuary और जवाहर सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये लोकेटेड है कटियावर के ड्राई, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट के पास। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। देखिए मुकुंदा हिल्स national park जो है पहाड़ी है और इसमें विभिन्न प्रकार के पौधे, पेड़ और जानवर है। इसके बीच में घास के मैदान है और कई सूखे पर्णपाती पेड़ भी है। इस क्षेत्र में चार नदियां बहती हैं, नदियां चंबल नदी, काली नदी और आहू नदी और रमजान नदी। ठीक है, चार नदी है। अब यहाँ पे आप जानवर कौन कौन से मिलेंगे, जैसे बंगाल टाइगर हो गया, इंडियन वुल्फ हो गया, इंडियन लेपर्ड हो गया, ये सब मेजर कार्निवोरस जानवर है जो यहाँ पे आपको मिलेंगे। प्रे स्पीशीज जो है यहाँ पे आपको चीतल, सांबर डियर, बोअर, नीलगाय, स्लॉथ बियर, चिंकारा, ये सब भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। रेप्टाइल्स जो है मगर, क्रोकोडाइल, घड़ियाल, ये सब भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम देखते हैं डेजर्ट national park. ये देखिए, पहले आप इसका मैप देखिए, ये है डेजर्ट national park. ठीक है, और ये जो है जैसलमेर और बाड़मेर जो rajasthan में टाउन्स है उसके पास ये लोकेटेड है। और इसके पास जो एरिया है वो है तीन हजार एक सौ बासठ किलोमीटर तक का इसका एरिया है। ठीक है दोस्त, अब देखते हैं इसको डिटेल में। देखिए rajasthan में लोकेटेड है और ये जैसलमेर और बाड़मेर जो rajasthan के टाउन है उसके पास ये लोकेटेड है। इसके पास टोटल एरिया जो है वो तीन हजार एक सौ बासठ किलोमीटर तक का है। देखिए डेजर्ट national park जो है वो थार डेजर्ट का एक इकोसिस्टम तंत्र का एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है। पार्क के लगभग बीस परसेंट भाग में रेत के टीले हैं। ठीक है, प्रमुख भूभाग में कैगरी चट्टाने और compact salt lake bottoms, intermedial area और फिक्स्ड टिब्बा है। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं। मैप देख चुके हैं हम। यहाँ पे आपको ईगल्स मिलेंगे, harriers, falcons, buzzards, kestrel, vultures, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। Short toed eagles, tawny eagles, spotted eagles, laggar falcon, kestrels, ये सब मोस्ट कॉमन यहाँ पे आपको जानवर देखने को मिलेंगे। उसके बाद सैंड ग्राउज, ये सब स्पॉटेड हुए हैं इनके यहाँ पे जो लेक्स है उसके पास। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो rajasthan की स्टेट बर्ड है ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसका क्वेश्चन भी आया था।
तो नेशनल national park में कम से कम आपको 180 मिलियंस पुराने जान, जब 180 मिलियंस ईयर पहले जो जानवर होते थे, मतलब बहुत हजारों साल पहले जो जानवर होते थे वहां के उनके फॉसिल्स भी आपको इस पार्क में देखने को मिलेंगे और डायनासोर्स के भी फॉसिल्स आपको आपको देखने को मिलेंगे इस एरिया में, ठीक है। तो बहुत ही खूबसूरत है डेजर्ट national park. फ्लोरा देखिए, रॉन्च, पाम ट्रीज, बेड हॉक, ये सब आपको मिलेगा। मैमल्स यहाँ पे desert fox, Bengal fox, desert cat, wolf, hedgehog, chinkara, ये सब आपको देखने को मिलेगा। Reptiles, spiny tailed lizard, monitor lizard, saw scale viper, Russell viper, common krait, ये सब देखने को मिलेगा। एवीफोना देखिए, sand grouse, Indian bustard, partridges, bee eaters, larks, shrikes, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद डोमिसिला क्रेन्स, होबारा बस्टर्ड, ये सब विंटर में आती है। रेप्टर्स आपको यहाँ पे tawny, steppe eagles, long legged, honey buzzards, falcons, ये सब भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये हमने देखा डेजर्ट national park. अब लोग देख ले केवलादेव national park, ठीक है। जो केवलादेव national park और केवलादेव घाला घाना national park जो है, इसको पहले भरतपुर बर्ड सेंचुरी बोला जाता था, भरतपुर में है ये, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत बर्ड्स देखने को मिलेंगी, बहुत जानवर देखने को मिलेंगे जो सब विंटर में देखने को मिलेगी। और यहाँ पे बर्ड्स की आपको कम से कम 230 स्पीशीज देखने को मिलेंगी। और इसको डिक्लेयर किया था प्रोटेक्टेड सेंचुरी 1971 में, और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। ये इसका देखिए national park है, ये इसका मैप है। केवलादेव national park जो है ये भरतपुर में है, rajasthan में। यहाँ पे आपको बर्ड्स की स्पीशीज बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगी, ठीक है। और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए केवलादेव national park जो है 2 किलोमीटर है भरतपुर से, भरतपुर के साउथ ईस्ट में 2 किलोमीटर है और आगरा से 55 किलोमीटर दूर है। और ये कम से कम इसका एरिया जो है 29 किलोमीटर तक में फैला हुआ है। यहाँ पे आपको शॉर्ट ग्रासेस देखने को मिलेंगी, जैसे साइनोडन, डोक्टेलिन और डिचांथियम एन्युलेटम, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। लेकिन क्या है ना कि देखिए ये सब थोड़े वर्ड्स मुश्किल होते हैं पढ़ना, आप याद तो रख नहीं पाओगे, तो 2-3 बार पढ़ना यार, इसको थोड़े नोट्स बना लेना इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत बड़े कदम ट्रीज देखने को भी मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कम से कम 379 स्पीशीज जो है ये प्लांट्स की देखने को मिलेंगी और वेटलैंड स्पीशीज भी देखने को मिलेंगी आपको। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन कौन से यहाँ पे एनिमल्स मिलेंगे आपको। देखिए गंगा के मैदान में पार्क का स्थान इसे बगुलों, सारस और क्रिमरेंस के लिए एक बेजोड़ प्रजनन स्थल बनाता है और बड़ी संख्या में प्रवासी बतख के लिए एक महत्वपूर्ण शीतकालीन मैदान है। सबसे आम जल पक्षी गैंडवाल, फावड़ा और common teal, cotton teal, tufted duck, knob billed duck, little cormorant, great cormorant, Indian shag, rough painted stork, white spoonbill, Asian open billed stork, oriental ibis, darter, common sandpiper, wood sandpiper, green sandpiper, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। सारस क्रेन जो है ये यहाँ पे सारस क्रेन जो है अपने शानदार प्रेमलाप नृत्य के साथ यहाँ भी रहता है, ठीक है। सारस क्रेन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ये देखिए हमने देखा केवलादेव national park. अब हम देखेंगे ranthambore national park, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट national park है, ठीक है। ranthambore national park जो है वो सवाई माधोपुर जो rajasthan में है उससे 13.5 किलोमीटर दूर है, ठीक है। और ये अरावली और विंध्यान हिल रेंजेस के जंक्शन पर लोकेटेड है और ये यहाँ से आपको बहुत अच्छा व्यू मिलेगा, यहाँ से जानवर बहुत दिखाई देते हैं। पार्क का एरिया जो है 400 किलोमीटर का है और उसके बाद अगर इसको हम सवाई मानसिंह सेंचुरी को भी अगर इंक्लूड कर देते हैं तो इसका एरिया जो है 500 स्क्वायर किलोमीटर तक का बन जाता है। उसके बाद बानस रिवर के नॉर्थ से बाउंडेड है ये और चंबल रिवर के साउथ से बाउंडेड है ये, साउथ में बाउंडेड है ये। उसके बाद इसको रणथंभौर फोर्ट है, हिस्टोरिक रणथंभौर फोर्ट है, उसके बाद इस national park का नाम दिया गया था, ठीक है, जो पार्क के अंदर ही है। रणथंभौर फोर्ट जो है वो आपको पार्क के अंदर ही देखने को मिलेगा। इसके बाद ही इसका, इसके ऊपर ही इसका नाम दिया है ranthambore national park, ठीक है। तो ये देखिए ranthambore national park है ये, ये rajasthan में लोकेटेड है। ये अरावली और विंध्या रेंज के जंक्शन पर लोकेटेड है, ठीक है। और इसका जो एरिया है वो 400 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए ranthambore national park में आपको डेसिडियस फॉरेस्ट मिलेंगे और बंगाल टाइगर, इंडियन लेपर्ड, नील गाय, wild boar, sambar, striped hyena, sloth bear, southern plains, grey langur, rhesus macaque, मगर, क्रोकोडाइल, चीतल, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। टी ट्वेंटी फोर जो है ये लार्जेस्ट टाइगर है, इस पार्क में आपको देखने को मिलेगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद, ये इसको आप अच्छे से कवर कर लेना, मतलब नोटबुक कवर करना, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा टाइगर पॉपुलेशन देखने को मिलेगी रणथंभौर में, ठीक है। यहाँ जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपको टाइगर्स की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए रणथंभौर फोर्ट जो है 10वीं शताब्दी में 200 मीटर, 210 मीटर के आसपास के मैदान से ऊपर बनाया गया था। किले के अंदर गणेश, शिव, राम लल्ला जी को समर्पित तीन लाल करौली पत्थर के मंदिर है, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ भगवान सुमतिनाथ और भगवान संभवनाथ का दिगंबर जैन मंदिर है। मंदिरों का निर्माण जो है 12वीं और 13वीं शताब्दी में किया गया था। पदम तालाब पार्क में कई झीलों में से सबसे बड़ा है, ठीक है। पार्क में बहुत झीलें हैं, तो पदम तालाब पार्क जो है सबसे बड़ी झील है इस पार्क में, ठीक है। उसके बाद झील के किनारे एक लाल बलुआ पत्थर जोगी महल है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा माने जाने वाला, माना जाने वाला विशालकाय बरगद का पेड़ भी झील के पास है। तो ये दोस्तों हमने देखा ranthambore national park. अब हम Gujarat का national park देखेंगे। देखिए वंसदा national park जो है ये एक बहुत खूबसूरत पार्क है, ठीक है। ये बहुत खूबसूरत जगह है जो Gujarat राज्य के नवसारी जिले में स्थित है। पार्क को अपना नाम वंसदा मिला क्योंकि यह क्षेत्र वंसदा के महाराजा के निजी स्वामित्व में था। वंसदा national park Gujarat सरकार और राज्य के एक अद्वितीय, अद्वितीय संरक्षित क्षेत्र द्वारा बनाया रखा गया है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद इस क्षेत्र को 1979 के वर्ष में एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में स्थापित किया गया था। कटास बांस के पेड़ों की कटाई वाला क्षेत्र उन्नीस सौ बावन से पेड़ों की कटाई के लिए अपनी सुंदरता के कारण नहीं है। पार्क का कुल क्षेत्रफल लगभग 23.99 किलोमीटर है, तो उसका 23.99 किलोमीटर में ये पार्क जो है फैला है। ये इसका देखिए मैप है, ये है वंसदा national park. ये देखिए, ये Gujarat के नवसारी, ये Gujarat के नवसारी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और 29 किलोमीटर में ये फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये है वंसदा national park. अब आगे बढ़ते हैं। ये बहुत घना जंगल है और यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा फ्लोरा फौना देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको मॉइस्ट डेसिडियस और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, बैम्बूज देखने को मिलेंगे, tall teak trees, orchards, mango groves, gigantic creepers, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। पार्क में आपको पाइथन, वेनोमस स्नेक्स जैसे कि रसल्स वाइपर, कोबरास, क्रेट्स, ये सब आपको देखने को मिलेगा। अब फ्लोरा देखते हैं। टीक, सदाद, बम्बू, दूधकोड़, ककड़, काकराव, टिमरू, हम्ब, कलम, मुडाड, हल्दू, सीसम, चुपाड़ी, बोंडारो, कुसुम, टनाच, आसान, महुदो, बेहदा, उमारो, शिमलो, अम्बला एक्सेट्रा, ये सब आपको यहाँ पे फ्लोरा देखने को मिलेगा। फौना देखिए, leopard, rhesus macaque, giant squirrel, wild boar, Hanuman langur, ठीक है, common palm civet, small Indian civet, Indian porcupine, four horn antelope, barking deer, hyena, jungle cat, flying squirrel, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। बर्ड्स देखिए, Indian great black woodpecker, yellow back sunbird, pompadour pigeon, Malabar trogon, common grey hornbill, jungle babbler, forest spotted owlet, yellow backed sunbird, grey hornbill, forest wagtail, Shama paradise, fly catcher, leaf birds, thrushes, Malabar trogon, peafowls, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी। अब इतना याद तो कर नहीं पाओगे तो कुछ के आप नोट्स बना लेना, ठीक है, कुछ बर्ड्स के नोट्स बना लेना, जैसे वुड पैकर हो गई, येलो बैक्ड बैक सनबर्ड हो गई, मलाबार ट्रोगन। अभी देखिए मैं अभी स्पीशीज की भी, एनिमल्स की भी लाऊंगा कि कौन से कैटेगरी में है, आईयूसीएन के रेड लिस्ट में कौन से में आती है, आईयूसीएन की कौन से कैटेगरी में आती है और डब्ल्यूपीए के कौन से शेड्यूल में आती है। मैं स्पीशीज की भी आपकी पूरी एक डिटेल वीडियो लेके आऊंगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इतनी सारी बर्ड्स इंपॉर्टेंट है नहीं, इतने जानवर याद भी नहीं कर पाओगे, बहुत ही मुश्किल है। तो जो पूरे साल न्यूज में रहती है वही आती है, जैसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बहुत न्यूज में रहती है, तो इस बार क्वेश्चन पूछा उससे, ठीक है, तो इसीलिए मैं अभी लेके आऊंगा आपके लिए, फिर बताऊंगा कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। तो ये वंसदा national park हमने देखा, ब्लैकबक national park देखते हैं। ये देखिए, ये है ब्लैकबक national park. देखिए वेलाडर में ब्लैकबक national park भारत के Gujarat राज्य के भावनगर जिले में स्थित है। सौराष्ट्र के भाल क्षेत्र में 1976 में स्थापित पार्क भावनगर के जिला मुख्यालय शहर से लगभग बयालीस किलोमीटर दूर स्थित है। दक्षिण में खंबात की खाड़ी के तटों को काटते हुए यह 34.8 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है, जो मुख्य रूप से भावनगर रियासत के महाराजा की विधि मतलब घास का मैदान था, जो अपने प्रसिद्ध शिकार चीता के साथ ब्लैक बक्स के शिकार के लिए था, ठीक है। उसके बाद उत्तरी तरफ यह बंजर भूमि और कृषि क्षेत्रों से घिरा हुआ है। राष्ट्रीय उद्यान को चार भी Gujarat रजवाड़ा बायोटिक प्रांत के रूप में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये ब्लैकबक national park है। अभी हम देखते हैं कौन ये है। देखिए ब्लैकबक national park, ये आपका Gujarat के भावनगर में सिचुएटेड है और इसका जो एरिया है वो है चौंतीस पॉइंट आठ किलोमीटर, ठीक है दोस्तों। तो ये है आपका ब्लैकबक national park. अब आगे देखते हैं फौना। यहाँ पे आपको मेनली ब्लैक बक्स देखने को मिलेंगे, wolves, macaquines, bustard, hyena, lesser floricans, foxes, jackals, jungle cat, ये सब यहाँ पे मेन कार्निवोरस हैं। और भी वाइल्ड पिग्स, हेयर्स, रोडेंट्स और सवन्ना टाइप ग्रासलैंड देखने को मिलेगा, थॉर्न स्क्रब्स देखने को मिलेंगे। बर्ड्स आपको सैंड ग्राउस, लार्क्स, ये सब आपको देखने को मिलेंगी। अब Gir national forest, Gir, Gir national park. देखिए गिर एक खूबसूरत जगह है जो Gujarat के जूनागढ़ जिले में स्थित है। Gir national park भारत के अनूठे पार्क में से एक है। गिर के जंगल का कुल एरिया जो है वो 1412 किलोमीटर है, ठीक है। ये 1412 किलोमीटर इसका कुल एरिया है। उसके बाद Gir national park और वन्यजीव अभ्यारण्य Gujarat के जूनागढ़ जिले में लगभग 60 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य जिसे सासन गिर या गिर वन के नाम से भी जाना जाता है। गिर दुनिया के लोकप्रिय एशियाई शेरों का एक मात्र प्राकृतिक आवास है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एशियाटिक लायन बहुत ज्यादा मिलेंगे, ठीक है। अब देखिए ये है Gir forest, Gir national park, ये है Gir national park. ये है Gir national park, ये जूनागढ़ में लोकेटेड है, जूनागढ़ में स्थित है और उसका जो क्षेत्रफल है मतलब एरिया जो है 1412 किलोमीटर है और यहाँ पे आपको एशियाटिक लायन बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखिए गिर फॉरेस्ट को ही डिक्लेयर किया था national park 1975 में और टोटल एरिया जो है इस पार्क का 258.71 किलोमीटर। अब देखिए गिर जो है यहाँ पे आपको सेमी एवरग्रीन और एवरग्रीन फ्लोरा, एकाकिया, स्क्रब जंगल और plateaus, valleys, grassland, isolated hills, rocky hills, semi arid और डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। सेवन मेजर पेरिनियल रिवर्स आपको इस गिर फॉरेस्ट के पास से पास होती है। हिरान, सरस्वती, डटारदी, शिंगोड़ा, मचुंदरी, गोदा, गोदावरी और रवल, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्लोरा देखिए, टीक देखने को मिलेगा, धावडो, खैर, सदद, टिमरू, बाबल, आमला, मोलेडी, कडायो, करंज, वाड, साइरस, कलम, चेरल, बोर, खकर, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा यार। ये तैयार नहीं कर पाओगे, बहुत ही मुश्किल है, नहीं याद कर पाओगे, ठीक है। फौना देखिए, लायन, सांबर, चीतल, blue bull, four horn antelope, wild boar, jackal, striped hyena, jungle cat, bear, rusty spotted cat, langur, porcupine, leopard, fox, common mongoose, Indian porcupine, chinkara, golden jackal, desert cat, black buck, ये सब आपको देखने को मिलेगा। Birds, shrike, great drongo, pied woodpecker, black ibis, shaheen falcon, bonneville Eagle, great horned owl, tawny eagle, jungle bush quail, great partridge, nightjar, black headed cuckoo, painted sandgrouse, common green pigeon, crested serpent eagle, orange headed ground, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को। अब हम देखेंगे मरीन national park, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए, देखिए कच्छ की खाड़ी में समुद्री राष्ट्रीय उद्यान भारत के Gujarat राज्य के देवभूमि द्वारका जिले में कच्छ की खाड़ी के दक्षिण किनारे पर स्थित है, ठीक है। अब यहाँ पे 42 आइलैंड्स मिलेंगे जामनगर कोस्ट पे, जामनगर कोस्ट के बाद आपको 42 आइलैंड्स मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद सबसे बेस्ट नोन आइलैंड जो है वो पिरोटन है। अब यहाँ पे फ्लोरा देखिए, यहाँ पे मैंग्रोव, साग, सिसम, खेरू, लिम्बा, स्वैम्प फॉरेस्ट, मडफ्लैट्स, वेनिस और सी ग्रासेस देखने को मिलेंगे, सीवीड देखने को मिलेंगे। फौना आपको Gangetic dolphins, giant crabs, ray fish rarely found, beluga whales, giant leather backed hornfish, colourful corals, sponges, giants, ये सब देखने को मिलेगा। Common monitor lizard, jackal, jungle cat, dugong, black knuckle, hare, Greek sea turtle, ये सब देखने को मिलेगा। Black necked ibis, avocats, phalaropes, gull, terns, kingfishers, osprey, marsh harrier, painted storks, herons, egrets etcetera, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ब्लैक ये सब आपको जानवर यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये दोस्तों हमने rajasthan और Gujarat के national parks देख लिए। अब अगली वीडियो में हम लोग बाकी सारे national park जो है कवर कर लेंगे। तो अगली वीडियो से आप बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।